यो वट्सपोसम ओडियंस एक बार फिर से हम लोग आ चुके अपनी इंपायर सेंपी के अंडर और आज की स्वाली सेंपी की वीडियो में नहीं मतलब इंट्रों भी नहीं चैंसे करने देगा है यह तो एक काम कर नहीं मतलब वह काम तुने करी दिया है मैं कहने वाला था मेरे रिगार्डिंग समान कलेक्ट कर रहा था और मैंने अपना इंट्रों गज्जु आई के घर से स्टार्ट किया कि कोई नए चीज बनी थी तो मैं सोचा यहीं से स्टार्ट करते है बाइद वे तुमका तुमारा थैंक यू आर शोट पे सपोर्ट दिखा रहो तुम लोग मेर खतरनाक वाला सपोर्ट दिखा तो ठीक है और आज हम बनाने वाले विलेजर ट्रेडिंग होल बहुत ही खतरनाक तरीक के से तुकि यार अब हमारे पास है डाइमेंड आर्मर और अभी तक वो मैंने छुपा रखा एक बहुत ही खतरनाक जगह दिखाऊंगा मैं तुमें इत सब्सक्राइब का बटन हिट नहीं किया प्लीज यार यार से कर दो और कमेंट्स करके ना ओप्शन आ रहा है फटाफट से जाओ एक प्यारी सी कमेंट मापे छोड़ दो ठीक है और यह एडम भाई तो कैसे टीपी सा हो गया एकदम है बाई चलो बाइदवे मैं तुम लोग यह किसके काम है पता नहीं बाई यह देखो यहां पे ना विलेजर विलेजरों का लंगर लगा पड़ा है मजाक से अठके भाई मैंने कही थी एडम को थोड़े से विलेजर करने बस इसने ब्रेड दे देके ना भाई पूरी संख्याए लगा दी यहां पर विलेजरों भी तो बस मैं तुम्हें अभी यही दिखा रहा है मेरा पानी किदर है भाई लो मेरा पानी अच्छा यहां पर गिरिया गया तो इस पता नहीं कुछ भी चलता माइन क्राफ्ट में आजब यहां से निकलते फिलाल और स्प्रूस लेने चलते हैं गाई जब चल एडम आजब को ठीक कर दियो और आयरन आर्मर तेरे को चीए तो बता नहीं तो खुद बना ले ठीक है चलो गाई मैंने आर्मर पैन लिया क्योंकि मैं जा रहा हूं स्प्रूस के लेक्ट करने हो बाइद अगर रात वेगार होती है ना तो कोई दिक्कत ना हो हमको आज अब हम स्प्रूस करने चलते हैं चलो गाईज अभी जा रहे हैं स्प्रूस के लगने वाले और इसको भी मैं साथ में लेके जा रहा हूं अब यार मतलब क्या बता हूं मैं चल फटा फट चल कंपास है तेरे पास है चल रहने दे मेरे पास है एक्चुली हम यहां से फटा फट से निकलते और फटा फट चलो गाईज अभी निकलते हैं से फटा फट और एफ वी मैंने 90 किया हुआ है तो तुम लोग बता देना तो चलो गाईज मेरे को पता है लास्ट टाइम में यहीं पर ता स्प्रूस का भाई वाई देख रहात होई चुकी है जा फटा फट दीन करके इतने मै आई पर तेरा इंतजार कर रहा हूं और यह कोमेडी अकेली यहां पर क्या कर रही तेर को मैं अब बान में डाल देता बट भी मिना मेरा मन है नहीं क्यूंकि मैं जा रहा हूं स्प्रूस करने समझ रही है तूँ और वीडियो को लाइक करा तूने बाई कोई रिस्पोंस ही चल रही है बाइदाव इसको छोड़ो और फटा फट से दिन कर क्या और यार अपनी पैर सम्पी अब मेरे को ना खतरनाक लगने लगे क्योंकि अब यह एक संपी लगने लगी है और इसमें कोई वैसे मतलब हीरो ब्राइन वागारा कब सीन भी नहीं हो रहा है और आई होप फटा फटा आजा और यह घर याद मैंने बनाया था उस जमीन पर पहले बाइदवे मां पर हमने थोड़े पाड़ो बाड़ काटे थे टी एंटी से फोड़ के और मां से एकस्पी फार्म भी अट चुका है और अब सही लग रहा अपना चैस्ट रूम मैं कहां पर रह गया है कि यहां से तोड़ी सी ज्यादा आइटम हां के लिए एलो एडम भाई का रहा गया और एक तो यह एडम यार बहुत अच्छा वो रहा में फास्ट काम करता है मतलब देने काम ने करता रहा फटा पट मेरे पिछार तो यहां पर स्प्रूस का बायों तुम सोच सकते हो क्य होगी कई बार मैं गया जा भी रखा हूं इदर और हम यार एडवेंचर पे ना कम निकले मतलब मेरे को पता है बहुत कम एडवेंचर पे निकले और यहां पर फटा फट से निकलते हैं बाइद वे मैंने तुम्हें काफी बंदे मेरे से पूछते मेरी पीवीपी कैसे मैंने बता दिया है ओल रेड़ी इन शोट दिखा दिया है मतलब बता ने दिया है अब बै यार आजा मैं सुचा पानी में कूट जाओंगा ये भी नी कूट पाया आजा बेटे बाई मैं जब से इस से कहा रहा हूं कि स्प्रूस के सैपलिंग तेर को पता है का रहते है वो कह रहा मतलब समच जोनने तो उम लोग Egyptians को स्प्रूस का और डार्क का डिफेरेंस नहीं पता भाई Ahh इसलिए मैं इसके साथ चल रहा हूँ आ बेटाया स्टेर को मैं बताता हूँ कितना क्या क्या डिफ्रेंस है यह स्पूरूस है यह डार को होगे पता नहीं भाई क्या है और आई थिंक है इंपे तो था ना वो आजा भाई फटा फटा आजा और यहां पे स्पूरूस का बायूम स्टार्ट होने वाला हुआ अरे स्पूरूस का बायूम कहां पे रह गया वाई एक्चुली मैं बहुत दूर सा लग रहा हूँ आपको खुदी नहीं पता अबे भाई मेरे को पता है तो आ तो सहीं एक बार आज देख मैं दिखाँगा तेर को फटा फटा उपर उपर हां इदर आजा फटा फटा बाई कब पानी डाल रहा हूं पानी से नहीं आ रहा बंदा चलके आ रहा है देख रहा हुआ जा वहाँ आजा और यह स्पूरूस का बायूम किदर लगता था इतिंक इदर के तरफ य काफी बार जा चुका हूं और उसी लोकेशन पे जा रहा हूं जहां पे स्पूरूस के सैपलिंग हमको मिलते हैं आरे आजा बाई स्पूरूस का बायूम रात होगी तो हमको अपने वापिस इंपायर के तरफ निकलना पड़े आ रहा ना तुछ चलो अभी फटा फटा फट काई नहीं है बटे श्पूरूस का है कि दर भाई यार एक तो मेरे को ना कोडिनेट चेक करने चेक कहां पर वह इस टाइंग मैं हूं थ्री मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है यह स्पूरूस का मामला क्या है वो देखो यहां पर हरे बंदर कहां पर है तू आजा भाई यह तो मैं घूम फिर के महीं पर आ गया अपने उस जगा पर आई थिंक मैंना थोड़ा गलत चल गए तेरे पास माइन काट है भाई माइन काट है तेरे पास माइन काट नहीं है एक त्यार माइन काट मेरे पास आई रहे न फटा फटा आजा माइन काट बना के हम यही से स्टेशन में बैठके दुबारा इंपायर में चलते हैं और महां से कई और तस प्रूस मेरे को पता याद आगए कई और ता इस मैं इसको गलत डिर के यार लेट्स गो चलो अब निकलते है फटा फट इंपायर एस एंपी के लिए और महाँ पे जाके फिर अलग डिरेक्शन में चलेंगे समझे रहो और यह क्या हो क्या रहा है मतलब आजा बही आजा यहाँ पे से फटा फटा चड़ जा बही फटा फट चड़ यार इतना टा वीडियो भी काफी लोग और मैं लोंग करना नहीं चाहता तो चलो वन टू थी लेट्स गो तो चलो गाई यार मैं देखो मैंने तुम्हें कही थी मैं मिलता हूं स्प्रूस के वाइव में पर वन टू थी होते ही मैं अपनी इंपायर में आ गया क्योंकि मैंने जब मैं तो पूरी डिर्ट को एसे कर रखाता तो इसरो बनाने में दिख्कत होती यह मैंने दुबारा आप्पे से इसको खोड़ा और डिर्ट लगाने में इतना टाइम लग गया पूछ से बाट कट भी करना पड़े गया अभी तक इसमें उसमें घ्रास भी नहीं है यह देखराओ तुम लोग लेकिन अब यह काम करता है फटाफट से न स्ट्रक्चर बनाना स्टार्ट करते ठीक है तो चलो आज अभी स्ट्रक्चर बनाना क्रेट कर रहे हैं बाकी प्लीज लाइक कर दो इस वीडियो को और सब्सक्राइब कर दो ठीक है लेट्स गो गाइस तो भी यहां से मै करने वालों तो first of all यहां पे यहां से स्टार्ट करना मेरे को और यह से स्टार्ट करना तो इहां से मिरे को ऐसे करना होगा एक शर्दों उसके बाद 01 चू थू ठीन फार फाइव सिक्स nghi 9 10 11 12 13 14 15 मेरे को पता यह थोड़ा बड़ा बनेगा ज्यादा बड़ा नहीं बनेगा मतलब तुम भी क्या हो गया खतरनाक चीज बनाई है और इधर से यहां पे से ऐसे वन छोड़ के ऐसे वन छोड़ना फिर यहां पे और फिर आग चलो आगे आगे का स्ट्रक्चर भी बनाना सुझू करते हैं यहां से तो देखो मैं गिन लेता हैं वन टू थ्री फोर हो गया फिर वन टू थ्री फोर फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन तैन 11 12 13 14 15 यह बिलकुल यहां तक का स्ट्रक्चर जो है न इसका यह बिलकुल प्रफेक्ट स्ट्रक्चर है देख रहो तुम लोग कizerice इसके बाद का continue करते हैं चलो हैं अब आपके भी हमको आएसे ऐसे करके पूरा यहा तक कि देख रहो तुम लोग भाया भाई बैसrial दा गया तुसर लेके यहां तक का इसको ऐसे करके कर मैं कि समझ भी तूम लोग समझ यगए होगी मैं क्या क cafes इसको मत गिनना इसे वन चू थ्री फॉर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टैन इलेवन ट्वेल अब आगल है गार गिन रहा था मैं आपोल क्या हुआ अच्छा ये समान बना लिया तुने बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया स्प्रूस भी लिया है इसा सारा समान थैंक्स भ इक मिनिए उस चैस्ट में ढाल दे रूज यह फिलाल के नहीं तो उस और की जरूरत नहीं तो श्पुतिते हैं यहां से 15 फिंफटी 5 बिल्कुल ऐसे गरना method कभ सेना आगे स्ट्रक्चर चंटीनूंु करते चलो रैडम भाई कि फटाफट से और समान बनाना शुर्ट करो के तो चलोग वाहिस अभ फटाफट से स्टाउट करते ही यहां तक में खूख करो करतें हैं यहां तक का कह स्ट्रक्ट पेर्फस्ट और्फ घ्यासे कि तुम लोगह सकते हैं यहां पे Peace 3 इसको ऐसे करना मतलब 4 जैसे कि मैंने यांपर 4 किया था वैसे यहां पर भी 4 करती है उसके बाद यहां से 5 खीचना है 1 2 3 4 5 उसके बाद यहां से 1 2 3 4 और 4 बाद जैसे कि तुम लोग देख रहो इतना हो चुका है हमारा और के बाद यहां से भी हम को फोर क्हाच ना एक छोड़गे यहां पर भी one two three four ठीक है यहां पर four खैळ दियों उसके बाद हम को यहां पर five खैजना one two three four five जैसे तुम लोग देखे हैं जो five है वो यहां पर बनाना तो करते हैं फटाफट वन टू थ्री फॉर फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन टैन इलेवन ट्वेल थर्टीन फॉर्टीन फिफ्टीन इसके बाद सेम ऐसे ही करना इसको यहां तक पैसे जोइन कर दो वैसे और अपना जो स्ट्रक्चर अब हो रैडी गा समझे रहो तुम लोग अब चलो यह जैसा कि तुम लोग देख रहो अपना स्ट्रक्चर कंप्लीट हो और फटाफट से सोके दिन कर भाई एडम भाई फटाफट सो और अब काम आएगी हमारी स्प्रूस समझे रहो अब यह सारी स्प्रूस काम आने वाले हैं यहां पे और इन में स्प्रूस लगेगी तो देखो अब कैसे लगेगे चलो गाईज अभी फटाफट से प्रूस को लगाना स्टार्ट करते हैं तो स्प्रूस कुछ इस टाइप से लगने वाले हैं इनके पौने पे देख रहो तुम लोग अब ही बताता हूं तुम लोग को आई थिंक क पूरी लाइन हुई पड़ी है ना अपनी शवल का गई मेरी यह मेरी मेरी शवल अभी स्पूस का काम निया यह सारी डर्ट को अटाना और इनमें कूमबल स्टॉन बरना गा इस पहले मैं भी आर पहले उस काम में लग गया तो पहले ना इस डर्ट को अठाना फिर जाके बता अब जितनी भी डर्ट ऐसी दिख रही है ना तुम लोगों को इन सारी डर्ट को हटा के पहले आपे कुंबर स्टोन को बरना है उसके बाद जाके स्टार्ट होईगी अपने बिल्डिंग का काम तो तुम भी बना सकते हो इसको बाकी बताना मेरे को कैसा लग रहा है तुम्हें और को मैं कुछ याद है क्या है यह भाई नहीं जाना चाहता आपर जिन बंदों पता है क्या था यह यह बहुत दिक्कत हो जाती है लिटरली बाई मजाख से अटके और अब भी के लिए सारी डर्ट को ऐसे अटा देना होगा और इमें भरना कॉंबल स्टोन भाई एक बार मेरे कोंबल स्टोन लागे लिए अपने कॉंबल स्टोन फार्म में पड़े होंगे यह लोगो चिस हो मैं इधर्ण तो यह चाइट में भी देख लो चाइट में भी देख लो आठो और चैट में देख लो जटर्ण वी ने के लिए देख रहो है तो आपना यहितना फुराना इस्ट्वाना स्टोन फाम्न पाता कुंड पांधा तुम essentlooos इनको लेना है एक स्टैक और ले लेता हूं बस इतने बहुत रहेंगे और अभी के लिए फटा फट से निकलते हैं अपने उस फार्म की तरफ ओए अब ओओ एडम यार फटा फटा यार गलती से पता नहीं किसे ने काम करिया है अपनी सारी गाये बैस निकल कि इनको फटा एक सारी सारी घुल हुई हुए पता नहीं किसीने कोल दी आ फिलाव हम दोर में मेर से भी हो सकती है इससे भी हो सकती है गलती तो तू डाल दे वाइंको फटा फट अभी इनमें ऐसे करके सारह सम्में स्टोन बर देना अभी बढ़ता है तुम्हारा बाई यह देखो कुछी स्टाइब से तुम्हें न सारे में स्टोन बरना है और इसको मैं फास्ट फॉरवड नहीं करूंगा जो फास्ट फॉरवड की चीज होगी ना तब करूंगा उसे फास्ट फॉरवड समझे रो अभी छोटा सा काम है यह देखो यह कंप्लीट हो गया बस ऐसे करके इसमें भी क् लो भाई यह लो यह लो अच्छा स्टोन खतम हो गए यार एक तो यह गोरव गोरव के पास मैंना फोन कर रहा था भाई मजाक सेट के बंदा कह रहो गोरी के साथ डेट पर आया हुआ हुआ है दुबारा अम मैंने कही ठीक है भाई तो अपनी डेट बना कुछ कह भी नहीं स चोड़के ऐसे लगानिये अब तुम में से काफी बंदे समझ के हूंगे कि मैं कैसे कह रहा हूं तो कुछ ही इस टाइप से हमको एक एक ब्लोग का चोड़के यहां पे ऐसे लगानिये और बहुत इसी विल्ड़ भाई यह तुम भी कर सकते हैं इसको इसके बाद यहां पे कोई चीज सेम रिपीट करने समझी कि होगे तुम लोग क्या कह रहा हूं है लाइक दिस एड़ दा कोर्नर ठीक है ब्लीकुल कोर्नर पर ऐसे करना है और जैसे कि मैं कर रहा हूं तुम लोग देखी रहे होगी एक-एक ब्लोग का गैप छोड़ना कभी पता चले भाई तुम सटाय जा रहे हो एक-एक ब्लोग कैसे न चोड़ना और इससे पता चलता है कि अपना कुछ इस टाइप से स्ट्रक्चर बन चुका है गाइस मजाग सट के बहुती क्रेजी और बहुती इजी फाम है जैसे कि तुम लोग यहां पर देख रहे होगे कितना इजी और क्रेजी अभी है समझेरों तुम लोग ऐसे इनको फॉर फॉर करके उठाना है हर किसी को लाइक दिस मैं तो मैं दिखाता हूं टू थ्री फॉर उसके बाद सोरी गलती से होई नहीं भाई टू थ्री फॉर एक्स रिगली चुआ गाइस अभी ताज एक्स रिगलिस था भाई एसे फॉर फूर उटा लेने के बार मैं बताओंगा तुम्हें की करना क्या है पहले तो तुम्हें समय वन ऐसे उठालेना फॉर फॉर का घरल एकाहिए नो जैसे कि इसमें भी टू थ्री फोर स्के बाद सोरी गाइन्स 234 उसके बाद यहां पर भी 234 उसके बाद यहां पर भी 234 भाई तो प्लीज यार मेरे को दो मिनट दो मैं सारे को करके मिलता है तुम लोगों से ठीक है भाई दो मिनट दो बस लेक्स गोगा है जबिया मने इतना कर दिया है इसको और अभी बता हूं क्या करना है हमको अब इन में देख यह से कि तुम लोग देख रहों कि इतना structure हो जब इन सब को four four की हैट का उठा दिया है अम लोगोंने अब बनाने स्क्राफटिंघ श्यास गणा करें अपने साथ साथ मैं नहीं तो अपने इंपायर में ना फने स्टेर्ट के बनाने के लिए आपने चैस्ट रोम में जाता बनाने के लिए तो रहिसों देखरो पाइब भी स्टेर्श बनानी धो deal like this श्यसलिक हां तो मिल्म स्टेर्श बंग बंडन चुकिया और तुर इस टाइब से इन न को लगा ना है देखरो उड्य कुछी से like this hair ऐसे पहले इनको corners पे ऐसे करके लगा तो ठीक है उसके बाद यहाँ पे जैसे कि देगर हो ए उसके बाद ऐसे नहीं ऐसे नहीं ऐसे नहीं गलती होई गलती होई पोड़ी सी गलती होई इनको ऐसे हटा के कुछ इस टाइप से लगाना मैं तुम्हें बताता हूं किस आँ इसे मतलब किसी और तरीके से टिकाना होई इसको जैसे कि यहीं पे टिकाना होगा आई मैं क्या कर रहा हूं कि यह मैं थोड़ा सा ऐसे राउंड में करके इसको यह क्या कर दिया मैंने इस जरा ना मैं बता रहूं तुम लोगों को एसे बिलुकल भी मत कर देना जी तो बहुत दिक्कत हो जाएगी ऐसे पीछे जाओ और मस्त ऐसे करके लगा दो आई थींक ऐसे लगनी नहीं थी ऐसे नहीं लगनी थी ऐसे बिल्कुल नहीं लगनी थी मेरे को दो मिनट दो मैं अभी सही तरीके से लगाता हूं तो गाइस जैसा कि तुम लोग देख रहे होगे अगर यहां पर क्रीपर आगे ना मेरा दिमाग खराब हो जाएगा और तो जैसा कि तुम लोग देख रहे होगे कि आप हर जगा पे ना कुछ इस टाइप से तुम्हें लगाने ठीक है सिर्फ दो दो के गया पिता कि जो भी हम विलेजर यहां पर डालने वाले इस ऐसे बिल लोसे करना, बाला एक दीज़ देख एसे ऐसे और वो मेरे पास स्टेर ही खत्म हो भी भाही आना दो मिनट दो मेरे को में स्टेर्स बना लूँ, ठीक है, दो मिनट दो मेरी स्टेर्स कहां पर गई भाही स्टेर्स मतलब अपने मैंने स्पूसके बहुत सारे हैं प्रश पै त जो खोलिकें और फैनक एक स्टैग तो लगनी एंड तो सिर्च बनाएं मैंने ज्यादा निक लाइक धुना इस ठीक है पहले तो सैसा करते जाओ उसके बाद इसको नहीं ऐसे नहीं पर नक्रम गलती कर दोगे नहीं तो फोड़ो ठीक है तो लो अगर घंद कुछ हो जाए तो मेरे मूर से पता नहीं क्या निकल लाती है तुम लोग समझ गए होगे ना मैं क्या कह रहा हूं तो कुछ इस टाइप से हम को यहां पर लगानी है जैसे कि तुम लोग इदर देखी रहे होगे और सेम ऐसा महां पर भी करना है ठीक है जस्ट लाइक सीम और मेरे को यहां की सोरी कि थोड़ी सी नफ arguments अटानी पड़े गी ज्यादा नी थोड़ी अटाम उगा पुकि chocolate बिल्डों को दिककत दे रहा हूं वसमेट अडनी अटा ए ठाँ रहा और यहां फ्रुलाट फेंस कहे रहा मतलब डुड ऐसी बात नियां या पे निहां पिर में लगानी है ठीक है निर और आई थिंक मैंने सारी जगा पे लगा दी है स्टेयर्स बस अब थोड़ी सी वूड़ी यह तोड़ने पड़ेगी सॉरी ब्रो तेरी फैंस मैं तोड़ी सी तोड़ रहा हूँ एडम भाई क्योंकि बिल्ड में ना दिक्कत नहीं थे मेरे गुजरा से भी और एक और तोड़ देते हैं अब बिल्कुल परफेक्ट बनाए उसके बाद यहां पे भी लगानी है गाईस उसके बाद यहां पे भी ल किया है बोदा खेखो तुम लोग बनने के बाद तो और भी खतर नाक लगे यह बस इसमें डीफिकल्ट काम बताओं क्या हैzz विलेजरों को पकड़ना भाई गिलेजरों को इसमें डालना बड़ा ही डिफिकल्ट काम है बट अगर प्रैक्टिस तुमारी प्रीजरों को डाल अगर बनाना ना अगर चेला रोड़ती है हम इंसानिये बैफ कोई प्रोफेशनल विल्डर नहीं आ रखे में पर्प्रोफेशनल गणने की को सिस्टम करने समझ रहे तुम लोग करने हैं नी कर रहे हैं मैं पता नहीं कभी कबार क्या बोर्में था है इसका स्ट्रक्चर एक तो मैंने शब कुछ मेरे ना नोट्स में लिखा रहता है और मैं फोटो खैच रहे तो में वीडियो में जाएगी इसकी टुट्योरियल की डिस्क्रेप्शन म अगर मेरा समझे में नहीं आ रहा तो एक वीडियो की लिंक दे रहा हूं महां से देखके तुम यही वाला सेम बना सकते हूं ओ दो मिनट तो मैं भी देखके आया भी कि की और कैसा स्ट्रक्चर बनेगा ठीक है और एक मिनट गाईज मैंने थोड़ी सी गलती बतंग क्या करी है बस थोड़ी सी गरिये जादा नहीं करी यहां पे तो स्टेर्स लगा दी पर यहां पे भी लगानी है मेरे कुछ टेर्स लाइक दिस ठीक है अमादी तुम लोग तुम नहीं क्या कह रहा हूं जस्ट अब क्या कर रहा है पि दो मिनट तो रुख जाएकर फूरा बिल्ड बनन है तो इसलिए थोड़ा साना टाइम लग रहा है और यह कुछ इस प्रकार से करना ठीक है और यहां तक तो मैं ठीक करता हूं वाइस कोई कलती नहीं अब जर्म आप ही वही सेम चीज रिपीट कर देते हैं कुछ इस प्रकार से और यह यहां पर ऐसे लग गई लेट्स को गा सबसे पहले तो यह इनको यहां पर यहां पर क्या करते रहना है लाइक दिस और उसके बाद फिर आगे इदर फैंस का भी काम होने वाला है तो फैंस भी तुम लोगों को बना कर रखनी स्प्रूस की और प्लीज की बनाओ ना कभी तुम को मिनेशन खराब मत कर देना कि प्रूस की यूज होने वाले और लगा दिये हैं आपे हैँ यहां पे लगा दे तूं पाइप क्या होता है पीप समझे में नहीं आ रहा हो है कि मेरी को तेरी बॉल मत काcież करंने मेरको बहुत है उसके का सब्सक्राइब के ला लाना है कि अब एक पर सिन में काम जомина के तक दो आ कि zo आ पर अड़ीया यह करना ही इसको वापिस ले के जाएश को आप जॉम्बि कार्टा लै। ले तो गाइस अभी पता नहीं वह वापिस लेके जाएगा है नहीं और चाचा बढ़ी है तुम बता हूँ कह रहा है सब्सक्राइब कर देना ठीक है नहीं तो पिटोगे तुम भी हाँ और अभी एक काम करते है गाइस यहाँ पे अभी स्प्रूस की फैंस बनानी है फिलाल के लिए इस फैंस मेरे पास पड़ी भी है बता में किसकी बनानी पूस की और फटा फटा बनाते भी देखते कितनी फैंस अठारा बन सकती है और डार्क डार्क प्लैंक्स की ना सबकी यहाँ पे स्टिक से बना लेंगे हैं करके समझे रहो तुम लोग यह लोग सबकी अब यह क्या बन गया मेरे को बनानी है डार्क स्प्रूस की नेट्स गो तो स्प्रूस की यह फैंस बन चुकी है उसके बाद क्या करना है उसके बा यहां पे स्प्रूस फैंस नहीं लगाने इसके यहां पे लगानी है कुछ इस प्रकार से और एडम सर एक बार जरा ना दिन कर दो यहां पे रात होने वाली क्रीपर आ जाते हैं ना वाई बिल्ड के बीच में मेरा तो बहुत जादा दिमाग खराब हो जाता भाई मजाक से अब किसी दिन रियल लाइफ में मिल गया ना क्रीप पर वह तो पहले बाव वह तो बाद में फटेगा वह मेरे हाथ तो फटेगा पैने मतलब मैं क्या बोल गया मेरे को कुछ समझ में नी आया तुम लोग समझ गयों कमेंट में बता देना मैंने क्या कही और एक बार फटा- अच्छा जो ट्रेड लेनी वो लो फिर तुम यहां पर देख रहे हूँ अब इसके बाद मुझे भी नहीं पता है अब देखने दो कि क्या करना है थोड़ा सा पता थोड़ा सा कर देता हूं अपनी स्पूस की और उको फैंस बना लेते पहले तो यहरी स्पूस की लोग और इसके बाद इसको ऐसे करना था फिर ऐसे करना था और फिर ऐसे करना था कुछ इस टाइप से करना था यहां पर और आई थिंक यहां पर भी यही करना होगा गाईस उतलब यही करना होगा वाई तुम भी कर देना बिना देख ले बोल रहा हूं बट मेरको पता है इन कोनों म इसको ऐसे को कि उचिस टाइप से इसको यूं बर देना है लाइक दिस उसके बाद हम मैं तुम्हें बताता हूं कि करना क्या है मेरे को जरद दो मिनट दो बस अभी देख किया भाई नी एक काम करना उनके पूरी फैमजी को ठाके यहां पे रख दे फिर करीपर इंको फाट द रही करा तुने ठीक करा यह और भाइ मेर को तेरी भासा समझ में आती है अपने टाइप ना थोड़ी सभी करो भई मैं मेरको समझ में आती है अडमसर तू लिखता गया रहता था वस मेरको अंचिए उन्हीं समझ में यह निया था बांकि अभी विलेजरों को मतलब अला स्टोन काम करए को तुकि हम एक अस्ट लिए थे वन टेक्म लाकी युज को के लाइन एक gw helmets का Сам काम करवां तक अब सिर्शून को धाया है इसे लिए फटाफट स्टोन पकने रख दे उसमें अपना जो फरनेंस है नो और अगर स्टोन पके हुए है भी तो मिर को दे प्यूंकि अब स्टोन ब्रिक्स का काम है अच्छा है क्या इसमें अरे वाँ अच्छे स्टोन नहीं मांगे थे पके हुए चाहिए बिल्गुल पका यह देख लो भाई स्टोन ब्रिक्स ही नहीं पड़े हमारे पास में इसके पीछे में आप इस चोन पकने रखे थे मैने लास्ट टाइम जो मैं इसको इसको नहीं अपने उसको बिल्ड कर रहा था बान को यहां पर नथिंग इस्टोन है ओ इस मिल गया कि अस्टोन दे मेरे को वापिस यार इतनी मुश्किल से मिलेंगा फट फट दे दिया दे क्या देना भाई आये हो इना बात चलो भाइश अभी फट स्टोन जो मैंने पकने रख रख ही मेरे बिवापर दे दियो मेरे को थोड़ी देर में अभी निकलते हैं और स्टोन ब्रिक्स बनाना सुगू करते हैं ऑगांए गाया गोस्तो इस फोटी स्टोन ब्रिक्स की स्लेब वगरा काम पर आई तो वो तो तुम्हारा बाई बना दे का पता है तुम लोगों को कितनी मस्त लग रहे हैं अब अपनी SNP देख रहूगा इस और तुम बता देना 490 पे खेल ला या नहीं खेलना मेरको अगर तुम अच्छा लग रहा है तो मैं खेल हूँ आ 94 पे और ये मैं बस क्या बता हूं इसका तुम लोगों को मैं कुछ कहा नही मैं रूड़ा गलता है और आभी के लिए स्टोंज ब्रिक्सनिक समाट नगता हूं ना यह रेसिपी यह कि स्टोंब्रिक्स की यलो एक प्राद बृट नगा रखतरों और शौटा साम नेिकरता हूं सबसे पहले बताता हूं तो एक मिनट मेरे को न अपना मोबाइल एडिजेस्ट करने तो पीपीशी पे देख के बना रहा हूं आप इसको तोड़ना है कलत कर दिया था मैंने क्योंकि इसको अब तो पागल तो नहीं यूँ बता दे काम करने नहीं दे रहा भाई यहां पे दो कब लोग करना है ओके इसके बाद यहां पे एक दो तीन चार पाच उसके बाद ऐसे करके यहां पे छे उठा देना है इन चार पाच उसके बाद यहां पे ऐसे करके यहां पे एक दो मैं आपया है और फिर दो के छोड़ एना पैसे लाइक दिस किलो ऐसे करना तुम नो ठीक है और जा तक मुझे पता है अब आगे देखते हैं करना क्या है अब इतना अब तू क्या करने लग रहा है आपे इसके बाद दो मिनट दो मेरे को फिर मैं देखता हूं यहां पर करना क्या है इसके बाद मेरे को फिर मैं देखता हूं यहां पर करना क्या है इसके बाद मेरे को फिर मैं देखता हूं यहां तो पहले तो मेरे को ना स्टेर्स थोड़ी सी नीड है, स्टेर्स बनानी है, स्पूस्पूस की, मेरे को थोड़ी सी स्टेर बनानी पड़ेगी, स्टी ए आया, स्पूस्पूस्पूस्पूस्पूस्पूस्पूस्पूस्पूस्पूस्पूस्पूस्पूस्पूस्पूस् परिपर चड़ंगे करना आपीक आइसे समझे ब्रतुम क्या कह रहूं आए हLaugh पिर ऐसे इसके बाद तुम भी देखो क्या पर नैं उसके बाद यहां पर भी करना या पर इसके बाद यहां पर bend i ao내 खुंहा नहीं लाइस न हना व trades मेरे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही है कर क्या रहा है पहले तो मेरे को तोड़ना है और उसके बाद यहां पर स्पूरूज की जार मेरा स्पूरूज इसको लोग में करो उसके बाद यहां पर से इसको ऐसे करके तो फिर ऐसे करना है लेट्स गू तो मारे बाई समझी गैसे करना इसको था तो यहां से भी सहीं करना पता है मेरे को अब रूब पानी मार के दो मिनट में चड़ जाओंगा जस्ट लाइक तैट क्वेस इस टाइब से करना पडएर तो मैं समझे नूत इस टाइब से और यहां पर भी करना था और उसके बाद इहां पर एक लोक लगा उम आ पर इसको फेर ऐसे तो गरना थो आ भाई एग मिनट एग मिनट गोड़ सझग तो नहीं करती है और नहीं नहीं कुछ भी नहीं किया मैंने इसके बाद नहीं पर इसको ऐसे कर देना है ठीस नाइक दैड आइप ऑफ़ी जी प्रोसेश बफ़ी जी उसके बाद इसको ऐसे जोईने पर दूँ बस समझें तुम दो मतलब ऐसी लुक आनी चीये समझे रहो ना क्या कह रहा हूं मैं बिलकुल सेम ऐसी बनती हुई जो उसके बाद आप इसे ऐसे ही करना है उसके पीछे जाके लेट्स गो भाई ने पैंटिंग भी लादानी स्टार्ट कर दिये बाई एडम यही तो काम पर जाने दे बाई जरा आ लगई फट अब आ बीड़ काम कर देता हूँ आ झालिक कर दें यह इसमें भी हुई करना है भाई फटा फट से दिन कर देयार इसके बाद इसको यहां पे ऐसे और ऐसे करना है इसके बाद एक ब्लोक यहां पे लगा देना है और फिर यह ऐसे हो जाएगा इसके बाद एक यहां पे भी लगा दुआ और तीन यहां पे समझ गया है वाई तीन कि इतना सवी तरीका यूजर करता हूं, इतना बिर बनते जा रहे है, मजक सर्ट के और फेशन हंडो सब्क्रेशनल बैलित त्वस्क्राओं वन रहे हैं, ऐसी बात ने है, और अब Kraux वनेक्ट करना है, ओर जेखना पड़ेगा काइसे करना है, िला भी यार कैसे करना था मई ना पे स्टेर से लगाई है इस बाई ने जो मैं फोन में देख रहा है उसके बाद स्पूस मेरे को connect करने मैं समझी है जो जो भी ये तीन ब्लोग का यहां पे gap है ने रि일 की तरफ में यहाँ पे स्पूस में एको कनेक्ट करने, अर जर हमें स्पूस ले का आया ठीक है यहां पे यह रही नक produces थोड़ी सी सपूस को तोड़ दे तुन नी उगाई होगगी ज फट-फट से तोड़ी सको यज्याई अभी अभी प्रूस की नीड है वोके और स्पूस अभी मेर को यहां पे लगाने जस्ट एर ऐसे अमझेर हो तुम लोग बिल्कुल ऐसे मेर को स्पूस टिकानी है उसके बाद यहां पे भी वोई सेम तिंग रिपेट होएगी दिए जांट लाइक ूटल के पाद इघर हैं to display मुए करते हैं आई से बढ़ इसको रिपीट होई लैट्स गो इसको ऐसे करनाहे हैं उसके बाद देखते हैं कैसे करें स्टोर्न ब्रिक्स की बोल लगा ने कुछ इस परबार से मोल ने लगा नी स्लैब लगा नी है क्या क्या कहा हूं बाइश लेवारे diabetes छावम हमारे पास बहुटत सारी पड़ी है झुड़ी मैं पॉर सॉरी मैं ने कर पायाए अभी के लिए इस्टोर्न ब्रिक्स को यहाँ पर रहो कि काफी सारे स्टोन ब्रिक्स है हमारे पास और रभी इसको यहाँ पर स्पूरूज जही। मेरे लाने पड़ी यह रुको फटाफट से लाग लाता है तुम्हारा भाई स्टोन स्लैब उसमें रखे स्टोन ब्रिक्स लैब एक्चुली और इसके बाद का जो बिल्ड है न यह देखो कितना क्रीजी दिख रहा है यहां से इसके बाद का जो बिल्ड है वो भी एक नमबर होने वाला है समझे इसमें है यह लोग स्लैब इसलैब पड़िया भाई यह देखो इसे कहते है वाई स्टोन ब्रिक्स उसे स्लैब और पड़िये गया नहीं और नहीं है अभी फटा-फट से निकलते गाइस अपने इस बिल्ड को कम्प्लीट करते है फिलाल मैं थोड़ा स्लू काम कर रहा हम प नहीं है और यहां पी क्या बोलते है गाइस मेरको नहीं काईडी आ रहा है अभी तो हम यह बना रहे है इन फ्यूचर जब यह बिल्कुल सही से हो जाएंगे नहीं सारी फैंस में हटाने के सोच रहा हूं इन फ्यूचर जब खतरनाक खतरनाक बिल्ड हो जाएंगे अभी के यहां पर एक मिनट मेरे को जरा देखने पहले तो इस बाही नहीं सेम तिंग यहां पर रिपीट करी और फिर यहां पर मैं समझ गया कि क्या करना है गाइस एक्चुली शायद नहीं समझा मेरे कुछ समझ में यारी समझा नहीं समझा वाई यह चली कह रहा है मैं समझ क्यों नहीं पा रहा हूं इसे ओके तो मेरे को ऐसे करना है ठीक है तो गाईज यार मेरा टोटल यार धिमा खराब हो चुकार यार मेरा यार मैं इसको न वीडियो में See और जार बना करें तुम लोग से विलेजर को मैं पता मेहनत करके जगाया बाई आउट रो देने के लिए मजाक सटके इतने घंटे लगे ना इसको बनाने में क्योंकि थोड़ी बहुत उसमें दिक्का तोई थी थोड़ा सा उसकी छट को तोड़ के हमने पूरा बना लिया है और फाइनली चलो तुम्हें दिखाते है दर लुक इस है वह देख सकते और विलेजरों को भी डाल दिया है मैंने जब इतने घंटे लगे नहीं तो वह तो बन गया था कुछ देर में बट जब विलेजरों को डाला ना बहुत घंटे लग गए तो अब तुम देखो दफाइनल लुक इस कितना ब्यूटिफूल लग रहा यह सारे विलेजरों तुम देख सकते हो कितने मस्त लग रहे हैं यह और यह ट्रैप डॉर में से हम इनको ऐसे बंद कर सकते हैं रात में और जैसे कि तुम लोग देख सकते हो कितना मस्त हमारे पास एमरेल्ड काफी जाद आते क्योंकि हमने भूती रीड जीती हुई है और यह सबसे जादा मैंनत बताओं किसमें लग यह मजाक से अठके इसको करने में बहुत टाइम लग गया वो तो सही है कि यहां पर हमारे पास टरटल थे बस थोड़ा सा जादा ही टाइम लग यह तो चलो जैसे कि तुम देख सकते हो कि यहां पे पूरे विलेजरों का लंगर लगा दि है और कुछ इस टाइप की इसकी देख़ए चाहता मैंने यह पूरी यह दुबारा तोड के बनाई है और यह जो फैन सिस्टम देख रहे हो ऐसा लग रहा होगा थोड़े पीछे बन गए यह महीं बना पड़ा है बटे फैन से यह सारी तोड के थोड़ी सी मैंने अडजेस्ट होल इदर है और हमारे डायमेंड के आर्मर अब हम खतरनाक तरीके से इंचेंट कर सकते हैं तो इस वीडियो का लाइकेम तुम्हें पता है कितना है और जो भी चैनल पर नहीं सब्सक्राइब कर देना और इस वाली वीडियो पे खतरनाक सपूर्ट दिखा दो भई शेयर पे